नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मैं Dr Aarif malik एक बार फिर से आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत इस्तकबाल करता हूं और आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता हूं। दोस्तों, गुदा में खुजली या लैट्रिन के रास्ते में खुजली हो तो क्या करें? वैसे तो यह बहुत ही आम समस्या है, लेकिन मुसीबत तब आ जाती है जब हम किसी पार्टी, मीटिंग या फैमिली के साथ बैठे हों, तब ये खुजली शुरू हो जाए तो उसे कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। यदि करते हैं तो स्वयं को शर्मिंदगी महसूस होती है। कुछ लोग इसे गंभीरता से नहीं लेते, जिसकी वजह से आगे चलकर यह गंभीर समस्या पैदा कर देती है। बार बार खुजली आने पर आपको जलन, इरिटेशन और कुछ डिस्चार्ज भी हो सकता है। इसलिए इसका समय से उपचार कराना बेहद ज़रूरी है। इसके घरेलू उपचार हैं, लेकिन उससे पहले जानेंगे कि गुदा में खुजली यानी कि pruritis ani क्या है और उसके कारण क्या हैं। दोस्तों, गुदा में खुजली क्या है? गुदा में खुजली, जिसे मेडिकल टर्म में pruritis ani भी कहा जाता है, इसमें व्यक्ति की गुदा में काफ़ी तेज़ खुजली होती है। खुजली किसी भी वजह से हो सकती है। खुजली होने के काफ़ी कारण हो सकते हैं, जैसे कि अधिक कब्ज़ रहने की वजह से, पेट में कीड़े होने की वजह से, बवासीर, भगंदर या फिर फिशर होने की वजह से, गुदा को रगड़ कर धोने की वजह से, fungal infection की वजह से, गुदा की ठीक से सफाई ना करने की वजह से, यौन संचरित संक्रमण यानी कि sexual transmitted disease STD, pinworm और यीस्ट इन्फेक्शन की वजह से, लंबे समय तक दस्त भी जलन पैदा कर सकते हैं। ज़्यादा तेज़ मिर्च मसाले वाला भोजन खाने की वजह से भी गुदा में खुजली हो सकती है। थायराइड, डायबिटीज़ या फिर ट्यूमर की वजह से भी गुदा में खुजली हो सकती है। दोस्तों, गुदा में खुजली का घरेलू उपचार क्या है? दोस्तों, यदि आपकी गुदा में खुजली है और आप उसका उपचार कराना चाहते हैं तो जो मैं आपको घरेलू नुस्खे बताऊंगा ये आपको निश्चित तौर पर लाभ देंगे। लेकिन यदि आपकी itching बढ़ती है या फिर इससे आराम नहीं मिलता है तो आपको अपने नज़दीकी चिकित्सक को दिखाना ज़रूरी है। सबसे पहले आपको करना क्या है? सबसे पहले आपको सरसों का तेल और हल्दी लेनी है। हल्दी में थोड़ा सा सरसों का तेल मिलाकर सीधे गुदा पर लगाएं। यदि अभी खुजली शुरू हुई है तो इस उपाय से आपको निश्चित तौर पर फ़ायदा होगा। आप चुटकी भर हल्दी दूध में डालकर भी ले सकते हैं। दूसरा नुस्खा क्या है? दूसरा नुस्खा ये है कि नीम के पत्तों को पीसकर उसमें थोड़ी सी हल्दी और सरसों का तेल मिलाकर गुदा पर लगाएं। इससे खुजली के साथ साथ जो बर्निंग की शिकायत है उसमें भी ये काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है। इसके प्रयोग से ये सभी चीज़ें ठीक हो जाती हैं। तीसरा जो नुस्खा है वो ये है कि आपको चंदन का तेल लेना है। लगातार दस्त होने के कारण जो हमारा गुदा द्वार होता है वो नाजुक हो जाता है और वहाँ पर गंदगी भी जमा होने लगती है, जिसके कारण जलन और खुजली की समस्या पैदा हो जाती है। इसके लिए आपको गुदा में निरंतर घी या फिर चंदन के तेल को रुई से लगाना है। आपको परवल की पत्ती या फिर मुलहटी लेनी है। बार बार शौच जाने के कारण जिस रोगी की गुदा पित्त की गर्मी के कारण या फिर वहाँ पर फोड़ा फुंसी हो गया है जिससे मवाद निकलने लगी है, वहाँ पर परवल की पत्ती और मुलहटी के कड़े से गुदा को साफ़ करनी चाहिए। दोस्तों, अभी आपने जाना कि गुदा में खुजली में क्या क्या घरेलू नुस्खे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जानते हैं गुदा में खुजली से बचाव के उपाय और दिनचर्या।
दोस्तों, हमें ऐसी कैसी दिनचर्या रखनी चाहिए कि हमें गुदा में खुजली ही ना हो। इसके लिए आपको करना क्या है? इसके लिए आपको गुदा की सफाई गुनगुने पानी से करनी है। पानी ज़्यादा तेज़ गर्म ना हो। नियमित रूप से शौच की आदत बनाएं। जब लगे तभी जाएं, बेवजह टॉयलेट में जाकर ना बैठें। शौच करते वक्त जोर बिल्कुल ना लगाएं। हमेशा सूती अंडरवियर ही पहनें। यह गुदा क्षेत्र को, जो गुदा एरिया होता है, उसको सूखा रखता है। कभी भी गुदा को गीला ना रहने दें, क्योंकि यह नहीं समस्याओं का कारण बनता है। सेंटेड या दुर्गंधयुक्त साबुन का प्रयोग ना करें। गुदा को कभी भी नखून से ना खुजाएं, ना वहाँ पर रगड़ें। हमेशा सॉफ्ट टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें, इसे दबाकर सुखाएं, रगड़ कर ना सुखाएं। दोस्तों, अब जानते हैं anal itching से बचने के लिए क्या खाएं और क्या ना खाएं। दोस्तों, गुदा खुजली को हम काफ़ी हद तक अपने आहार के माध्यम से भी ठीक कर सकते हैं। बस हमें अपनी दिनचर्या और आहार में थोड़ा बदलाव करने की ज़रूरत है। आइए जानते हैं pruritis ani में क्या खाएं और क्या ना खाएं। सबसे पहले बात करते हैं क्या खाएं। आपको अपने आहार में फाइबर की मात्रा पर्याप्त रखनी है, जैसे ताज़ा फल, सब्जी, नित्य पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं, इससे कब्ज़ नहीं होगा तो इसकी समस्या नहीं होगी। दही का सेवन करें, हल्दी वाले दूध का सेवन कर सकते हैं। और क्या ना करें, ज़्यादा तेल, वसायुक्त और मिर्च मसाले वाला भोजन ना करें। कॉफ़ी, चाय, Coca Cola, cold drinks, fast food, junk food, इन चीज़ों से बचें। जिन फूड से आपको एलर्जी है उनका सेवन ना करें, ज़्यादा मीठा ना खाएं। तो ये कुछ डाइट थी आपको जो आपको खानी है और जो आपको नहीं खानी है। दोस्तों, अब जान लेते हैं गुदा में खुजली से होने वाली गंभीर समस्याएं क्या हैं। दोस्तों, यदि गुदा में खुजली कई दिनों तक बनी रहती है तो आपको कुछ समस्याएं हो सकती हैं, जैसे कि गुदा फिशर, फिस्टुला जिसे भगंदर भी कहते हैं, बवासीर, गुदा में गांठ। इसलिए गुदा की खुजली का समय से इलाज कराएं और इन बीमारियों से बचें। यदि आपको इन नुस्खों से भी आराम नहीं मिला है और खुजली निरंतर बढ़ती जा रही है तो आप अपने किसी अच्छे से एनोरेक्टल आयुर्वेदिक डॉक्टर को दिखाएं और अपनी इस बीमारी का इलाज कराएं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मुझे आशा है कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई है। हमारी इस वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य करें, जिससे कि अगर किसी को भी इस तरीके की कोई दिक्कत परेशानी है वो हमारी वीडियो देखकर ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सके। धन्यवाद।